गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 8 November 2020 और 8 November से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में, और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टेटिक Gk के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएंगे जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं आज की current affairs, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है ज्ञानेंद्रो निगोमबाम। तो ये कहाँ के हैं? मणिपुर के हैं ज्ञानेंद्रो निगोमबाग बाम। लास्ट ईयर ये हॉकी इंडिया के कार्यकारी अध्यक्ष बने थे, अभी ये अध्यक्ष बन गए हैं हॉकी इंडिया के। तो ये हैं ज्ञानेंद्रो निगोमबाम, कहाँ के हैं ये? मणिपुर के। और इससे पहले जो पूर्व अध्यक्ष थे, ऑप्शन जो सी पे दिया हुआ है मोहम्मद मुश्ताक अहमद, इनको उपाध्यक्ष बनाया गया है हॉकी इंडिया का। तो अध्यक्ष बने ज्ञानेंद्रो निगोमबाग बाम और उपाध्यक्ष बने मोहम्मद मुश्ताक अहमद। ये हॉकी इंडिया के पूर्व अध्यक्ष हैं, अभी उपाध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं। उसके अलावा ऑप्शन ए पे दे रखा है, कल कल परसों ही बताया था ए के गुप्ता, ये अभी O N G C Videsh limited, O N G C Videsh limited इसके अध्यक्ष बने थे ए के गुप्ता। उसके अलावा रमेश लक्ष्मी नारायण, कल ही बताया था अभी H D F C bank के मुख्य सूचना अधिकारी, इनको अपॉइंट किया गया है। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। तो इसी तरह इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए जाएंगे, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। और अभी तक चैनल को अगर चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत पे ने अपना स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है? तो ये क्या है? केवल हांडा को। ऑप्शन है करेक्ट है, यही है केवल हांडा। और इन्हीं को ही अभी भारत पे, ये एक भुगतान कंपनी है, इस इन्होंने अपना स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है केवल हांडा को। तो ये यूनियन बैंक, यूनियन बैंक के पूर्व अध्यक्ष है केवल हांडा। उसके अलावा भारत पे इसके पहले नंबर के जो ब्रांड एम्बेसडर बने थे वे, वो वेरी इंपॉर्टेंट है, सलमान खान इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे भारत पे के। जैसे फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, इस तरह से हैं, ये भी पेमेंट ऐप है भारत पे। उसके अलावा यशवर्धन कुमार सिन्हा, ये अभी हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त बने थे, सॉरी मुख्य चुनाव मुख्य सूचना आयुक्त, C I C chief information commissioner, मुख्य सूचना आयुक्त। उसके अलावा राजकुमार सिंह, कल ही बताया था अभी राजकुमार सिंह, तो ये सिस्का ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर बने अभिनेता हैं राजकुमार सिंह। और एक और बताया था नमामि गंगे परियोजना, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे अभिनेता चाचा चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने पेटीएम के साथ मिलकर संपर्क रहित क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है H D S B I bank ने। तो ऑप्शन भी करेक्ट है। तो एसबीआई बैंक ने अभी पेटीएम के साथ मिलकर कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, एसबीआई बैंक ने इसे किया है।
और अभी एसबीआई बैंक ने Brandon human capital management excellence award भी जीता था। उसके अलावा टाइटन के साथ समझौता किया था और टाइटन पे लॉन्च किया था एसबीआई बैंक ने। बात करें एसबीआई बैंक की, अब इसके नए चेयरमैन बने थे दिनेश कुमार खारा। एसबीआई बैंक की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। उसके अलावा एसबीआई कार्ड, ये अलग है एसबीआई कार्ड, इसी का ही है एसबीआई का। तो एसबीआई कार्ड के एमडी एंड सीईओ बने थे अश्विनी कुमार तिवारी। एक अश्विनी भाटिया, ये एसबीआई के एमडी बने थे। चार एमडी है एसबीआई बैंक में। एक तो चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी, ये है। एक दिनेश कुमार खारा थे पहले, अभी ये चेयरमैन बन गए हैं। उसके अलावा अश्विनी भाटिया और एक है अरिजीत बासु। बात करें पेटीएम की, स्थापना हुई थी इसकी 2010 में, हेडक्वार्टर है इसका नोएडा में और इसके संस्थापक है विजय शेखर शर्मा और इसकी पेरेंट कंपनी भी याद रखना है 197 कम्युनिकेशन, इसकी पेरेंट कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस यानी नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे कब मनाए गए हैं? 7 नवंबर को। तो हर साल मनाया जाता है 7 नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस। और उसके अलावा ये तो राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस है, एक आता है विश्व कैंसर दिवस, तो ये 4 फरवरी को मनाया जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है विश्व कैंसर दिवस, तो ये याद रखना है 4 फरवरी को मनाया जाता है इसे। और नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे ये 7 नवंबर को मनाया जाता है। इसके अलावा 6 नवंबर को कल बताया था जो युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में जो पर्यावरण को जो हानि होती है उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था, कल मनाया गया था 6 नवंबर को। उसके अलावा 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस और 1 नवंबर को वर्ल्ड वेगन डे, तो ये मनाए गए अभी नवंबर में डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सार्क सेंट्रल बैंक के गवर्नरों के समूह की 40वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो ये की है शक्तिकांत दास। तो आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास और इन्होंने जो सार्क, सार्क देश है उसके बैंकों के, सार्क सेंट्रल बैंकों के जो गवर्नर हैं उनके समूह की 40वीं बैठक की अध्यक्षता की है शक्तिकांत दास। जो इमेज में दिख रहे हैं यही है शक्तिकांत दास। और उसके अलावा सार्क फाइनेंस के अध्यक्ष भी हैं वर्तमान में आरबीआई, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो सार्क फाइनेंस का अध्यक्ष है वर्तमान में। और ये सार्क क्या चीज है इसके बारे में बताते हैं। सार्क तो इसकी फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation. स्थापना हुई थी इसकी 1985 में। इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू में और इसके सेक्रेटरी जनरल यानी महासचिव है एस एल विरकुन। तो ये याद रखना है सार्क के बारे में।
नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, यहीं पे इसका हेडक्वार्टर है सार्क का। हाल ही में कहां पर सागर कवच नामक अभ्यास आयोजित किया गया है? तो ये क्या है? उड़ीसा के पारादीप पर। तो उड़ीसा के पारादीप पर अभी ये सागर कवच अभ्यास आयोजित किया गया है। अब यह है क्या सागर कवच अभ्यास? तो ये दो दिनों तक चलेगा और इसका आयोजन उड़ीसा और पश्चिम बंगाल सरकार दोनों का संयुक्त प्रयास द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। और जब छब्बीस ग्यारह आतंकवादी हमला हुआ था मुंबई में, तो तब से यह आयोजित किया जा रहा है। इसका मेन उद्देश्य है कि मुंबई जैसे आतंकवादी हमलों को रोका जा सके, इसी के लिए है ये सागर कवच अभ्यास। अब कुछ दिनों पहले सुरक्षा कवच एक अभ्यास था, सुरक्षा कवच ये महाराष्ट्र पुलिस और भारतीय सेना के बीच में हुआ था। और अभी पिनाका, पिनाका के उन्नत संस्करण, इसका अभी सफल परीक्षण किया था पिनाका रॉकेट प्रणाली के उन्नत संस्करण का डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर में। ये रहा मैप में उड़ीसा, कैपिटल है Bhubaneswar, chief minister Naveen Patnaik, governor है गणेशी लाल। उसके अलावा उड़ीसा में कोणार्क सूर्य मंदिर और पुरी मंदिर, जगन्नाथ पुरी मंदिर, Similipal national park, Bhitarkanika national park, Satkosia tiger reserve, तीनों है उड़ीसा में। चिल्का झील भी है उड़ीसा में, हीराकुंड बांध है महानदी पर उड़ीसा में, भारत का सबसे बड़ा बांध है हीराकुंड बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईटीएफ यानी इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन आईटीएफ महिला टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है रुतुजा भोसले। कहाँ की है? अपने इंडिया की है रुतुजा भोसले, यही है रुतुजा भोसले। और इन्होंने अभी आईटीएफ महिला टेनिस टूर्नामेंट जीता है मिस्र में। पंद्रह हजार डॉलर का ये आईटीएफ टूर्नामेंट महिला टेनिस टूर्नामेंट जीता है और अन्ना सिस्कोवा को हराकर जीता है इन्होंने। इसके अलावा ऑप्शन में कुछ ऐसे ही नाम रखें, सोफिया केनिन जो इस साल का जो यू ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था उसमें महिला एकल की विजेता है सोफिया केनिन, अमेरिका की है। उसके अलावा नाओमी ओसाका, विंबलडन ओपन रद्द हो गया था कोरोना की वजह से, और यूएस ओपन हुआ था इस बार का, उसमें नाओमी ओसाका ये जीती थी महिला एकल का खिताब। उसके अलावा फ्रेंच ओपन सबसे लास्ट में हुआ है इस बार, तो फ्रेंच ओपन में जीती थी महिला एकल का ईवा स्वीटेक, ये याद रखना है, पोलैंड की है प्लेयर है ईवा स्वीटेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का सर्वश्रेष्ठ बार किसे नामित किया गया है? तो ये किया गया है कन्नौट बार, ऑप्शन बी करेक्ट है, यही है कन्नौट बार, और इसी को अभी विश्व का सर्वश्रेष्ठ बार के रूप में नामित नामित किया है। इससे पहले दांते, ये कहाँ का था? न्यूयॉर्क अमेरिका का। तो लंदन का स्टाइलिश होटल है कनौट, इसको सर्वश्रेष्ठ बार के रूप में नामित किया है। पहले न्यूयॉर्क का दांते था 2019 में, उसको पीछे छोड़ा है दांते को कन्नौट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है आज का, इसके अलावा एक और है लास्ट, हाल ही में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी central pollution control board CPCB, इसके अनुसार प्रदूषण के अनुसार देश में पहले स्थान पर कौन है? तो प्रदूषण के मामले में यानी सबसे ज्यादा प्रदूषण किसमें? तो यह है यूपी के मुरादाबाद, ये टॉप पर आए। उसके अलावा यूपी का मुरादाबाद तो मुरादाबाद तो टॉप है इसमें, इसमें दूसरे पे यूपी का ही गाजियाबाद, तीसरे पे इसमें नोएडा। तो टॉप थ्री याद रखना है, मुरादाबाद, गाजियाबाद और नोएडा। और लास्ट ईयर ये झरिया, ये झारखंड का शहर है झरिया, ये सबसे प्रदूषित शहर था 2019 में। झरिया कहाँ का है ये? और उसके बाद धनबाद, ये भी झारखंड का ही है, दोनों थे। Central pollution control board CPCB, इसके अकॉर्डिंग है ये। तो मुरादाबाद सबसे प्रदूषित शहर है, यहाँ की हवा में 50 प्रति घन मीटर प्रदूषण की मात्रा पाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बांग्लादेश और किस देश के बीच नौसैनिक अभ्यास कैरेट शुरू हुआ है? तो ये हुआ है भारत, बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में। ये अभ्यास है सी ए आर ए टी, इसकी फुल फॉर्म है cooperation afloat readiness and training. तो अभ्यास है, तो ये किस किस के बीच में? बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में ये नौसैनिक अभ्यास शुरू हुआ है। तो अभ्यास का नाम है C A R A T, cooperation afloat readiness and training. और अभी अमेरिका कल ही बताया था पेरिस जलवायु समझौते से अलग हुआ है, तो ये अलग हो गया था अभी अमेरिका 4 नवंबर को, तो ये याद रखना है। और अमेरिका के अभी नए प्रेसिडेंट भी बन गए हैं और उप-, उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति दोनों बन गए हैं, उनको बताया जाएगा कल वाले वीडियो में। तो ये था आज Current Affairs का वीडियो। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर है, हाल ही में अलसेन ओटारा किस देश के तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं? तो ये बने थे आइवरी कोस्टा के। उसके अलावा लेबनान के बने थे अभी साद अल हरीरी, आइसलैंड के बने थे गुडनी जॉनसन राष्ट्रपति, तंजानिया के राष्ट्रपति बने थे अभी जॉन मुगुफुली। कौन? जॉन मुगुफुली। उसके अलावा अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो, ये कहाँ पे? तंजानिया में ही है, ध्यान रखना है ये। अब आज का क्वेश्चन है आपके लिए, हाल ही में सिस्का ग्रुप का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा तो इसका आंसर आपको पता होगा, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक एंड शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में बताएं अपनी प्रॉब्लम, इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू आप शेयर कर सकते हैं। तो thanks for watching this video, thanks all friends. और अभी जो इंडिया के जो रेलवे जोन के जो टोटल 18 जोन है उसके हेडक्वार्टर आसानी से बताए हैं, हेडक्वार्टर, तो उनको याद करने का आसान तरीका बताए हैं, तो उस वीडियो को भी जरूर देख लें।